शिंचिप्त शीव पुरान रुद्र सहिता बानासुर की तपस्या और उसे शीव द्वारा वरप्राप्ती शीव का गनो और पुत्र सहित उनके नगर में निवास करना बान पुत्री उशा का रात के समय सप्न में अनरुद्ध के साथ मिलन चित्र लिखा दोरा अनिरुद्ध का द्वारका से अपहरन बान का अनिरुद्ध को नाग पाश में बांधना दुर्गा के स्तवन से अनरुद्ध का बंधन मुक्त होना नारत द्वारा समाचार पाकर के शिरिकिष्षी की शोनी तपूर पर चड़ाई शीव के साथ उनका घोर युद्ध शीव की आग्यासे शिरिकिष्ष का उन्हें ज्रिम्भनत से मोहित करके बान की सेना का संहार करना व्यासी बोले सिर्वक्य सेनत कुमार जी आपने अनग्रे करके प्रेम पूरक ऐसी अध्भूदर सुन्दर कथा सुनाई हैं जो शेंकर की क्रिपा से योद्परोत है अब मुझे शसी मोली के उस उत्तम चृत्र के शिरवन करने की चाहें जिसमें उन्होंने परसन्हो करके बाना सुर को गन अध्यक्ष पद परदान किया था सनत कमार जी ने कहा है व्यास जी परमात्मा शंबो की उसकता को जिसमें उन्होंने परसंग नहों करके बाना सुर को गन नायक बनाया था आदरपूरक श्रवन करो इसी परसंग में महाप्रभु शंकर जी का वे सुंदर चृत्र भी आएगा जिसमें उन्होंने बाना सुर पर अनुग्रे करके शिरिकिश के साथ संगराम किया था व्यास जी दक्ष प्रजापता की तेरा कन्याएं कशब मुनी के पत्निया थी वे सब की साथ पती वृता और शचीला थी उनमें दिती सब से बड़ी थी जिसके लड़के दैत्ते कहलाते हैं अन्य पत्नियों से भी देवता तथा चिराचा सहीत समस्त प्राणी पुत्तर रूप से उत्पन होए थे जेश्ट पत्नी दीती के गर्व से सरप्रथम दो महाबली पुत्तर पैदा हुए उनमें हिर्नाकशब जीश्ठ था और उसके छोटे भाई का नाम हिर्नयाक्ष था उनमें परलाद जी तिंद्रियत था महान विश्ठ भक्त हुआ उसका नाश करने के लिए कोई भी डैत्य समथ नहीं हो सका परलाद का पुत्र विरोचन हुआ वैदानिया में सरश्रेश्ट था उसने विपर रूप से याचना करने वाले इंद्र को अपना सेरी दे डाला थ उसका पुत्र बली हुआ ये महादानी और शी भक्त था इसने वामन लुपधरी विश्णु को सारी प्रिथी दान कर दे थी बली का और उस पुत्र बान हुआ वैद शी भक्त मानी उदार बुद्धिवान सत्यपर्तिगर सहस्त्रों का दान करने वाला था उस असुराज न पूर काल में तरलोकी को तथा तरलोक अधिपतियों को बालपूरो के जीत करके शूनित पूर में अपनी राजधानी बनाया और वही रहकर के रज़ करने लगा उस समय देवगांच शिंकर की कृपा से उसे शीवग्त बानासर के किंकर के समान होगे थे उनके राज़े में देवटाओं के अत्रिक्त और कोई प्रजाद दुखी नहीं थी शत्रुधरम का बताब करने वाले देवटा शत्रतावाशी कष्ट जेले थे एक समय वेह महसुर अपनी सहस्त्रों बुजाओं से तारी बुजाता हुआ तान्डव नरित्य करके महिशर शिव को परसंद करने की चेश्टा करने लगा उसके उसन नरित्य से भक्त वस्तल शंकर संतुष्टोगे फिर उन्होंने परम परसंद होके उसकी और कृपा दृष्टी से दिखा भगवान शंकर तो संपूरन लोकों के स्वामी शर्नागत असल और भक्त वांचा कलतर हुई थे उन्होंने बली नंदन महासुर बान को वाद देने की इच्छा प्रगट की मुने बली नंदन महादयत्य बान शी भक्तों में श्रेष्ट और परम बुद्धी मान था उसने प्रमेश शर्शंकर को परनाम करके उनकी स्तुती की और कहा बाना सुर बोला प्रभू आप मेरे रख्षक हो जाईए और पुत्रों तथा गनो सही तो मेरे नगर के अध्यक्ष बान करके सत्था प्रीती का निर्वा करते हुए मेरे पास ही निवास कीजी सनत कुमार जी कहते हैं महिची वे बली पुत्र बान निश्चे ही शिवजी की माया से मों में पढ़ गया था इसरी असने मुक्टी परदान करने वाले दुर आरा ध्यमेश शर को पाकर भी ऐसा वर मांगा तब एशर शारी भक्त अक्सल शंभू उसे वहवाद दे करके पुत्रों और गनों के साथ प्रेम पूरक वही निवास करने लगी एक बर बाना सुर को बड़ा ही गर्व हो गया उसने तांड़ा उने रित्ते करके शंकर जी को संतोष्ट किया जब बाना सुर को ये ग्यात हो गया कि पार्तिव लव शीव परसंद हो गया है तब मैं हाथ जोड़ करके सिर्ध जुकाई वे बोला बाना सुर ने कहा देवादी देव महादेव आप समस्त देवताओं के शिरोमनी हैं आपकी ही क्रिपा से मैं बली हुआ हूँ अब आप मेरा उत्ता मिचल सुनिए देव आपने जो मुझे एक हजार बुजाएं परतान की हैं वे तो आप मुझे महान भार सरूप लग रहे हैं क्योंकि इस तरलोकी में मुझे आपके अत्रिक्त अपनी जोड़का और कोई युदाई नजर नहीं आता इसलिए विरिश्तवज, युदाव के बिना इन परवच्त्रे की बुजाओं सस्त्रों को लेकर, सस्त्रों बुजाओं को लेकर के मैं क्या करूँ मैं अपने इस परिपुष्ट बुजाओं के खुजली मिदाने के लिए युद्ध की लालसा से नक्रों और पर्तों को चोर नकरता हुआ दिखजों के पास गया पन्तु वेवी भाई वीत होकर के भाग चले मैंने यम को युद्धा, अगनी को महांकारी करने वाला, वरुन को गुवों का पालन करने वाला गुपाल, कुबेर को गज ध्यक्ष, निरिती को सेरंद्री और इंद्र को जीट करके सिदा के लिए करद बना लिया है महिशर आप मुझे किसी ऐसे युद्ध के प्राप्त होने की बात बताईए, जिससे मेरी ये बुझाएं, या तो शत्रों के हातों से छूटे हुई, शष्ट अस्त्रों से जर जर होकर के गिर जाएं, अथवा हजारों परकार से शत्रों की बुझां को ही गिराएं यही मेरी अभी लाजशा है, इसे पूर न करने की क्रिपा करें सनत कुमार जी कहते हैं मुनिश रिष्ट, उसकी बात सुन करके बग्त बाद अबहारी, तथा महामनी उससरों पर रुद्ध को कुछ क्रोद आ गया तवे महाम अधुद अटाहास करके बुले रुद्ध ने कहा, अरे अभी मानी, संपुरन दैत्यों के कुल में नीच, तुझे सता धिकार है, धिकार है, तो बली का उत्र और मेरा भग्त है तेरे लिए ऐसी बात कहना उचित नहीं है, अब तेरा दर्व चूरन होगा, तुझे शीक्री मेरे समान बल्वान के साथकस्मात महान भीशन युद्ध पराप्त होगा उस संग्राम में तेरी ये परवत्स रिखी बुझाएं, जलोनी लक्री की तरह शेश्ट्र अस्त्रों से छिन भिन होकर के भूमी पर गिरेंगी दुस्त आत्मन, तेरे आयद्धादार पर स्थापित, तेरा जो ये मनुश्य के सिर्वला म्यूर धोजव हैरा रहा है इसका जब वाईयो भहे के बिना ही पतन हो जाएगा, तब तु अपने अच्छी तमें समझ लेना कि वह महान भ्यान की उध्धाप हो चाए उस समय तो घोर संग्राम का निच्चे करके अपनी सारी सेना के साथ वहाँ जाना इस समय तो अपने महल को लोड़ जा, क्योंकि इसी में तिरा कल्यान है दुर्मते, वहां तुझे परसिद्ध बड़े-बड़े उत्वाद दिखाई देंगे यों कहकर के गरवहारी भक्त वसल भगवान चेकर चुप होगी सनर्कुमार जी कहते हैं मुने ये सुनकर के बानासुर ने दिवय पुश्मों की कलियों से अंजली भार करके रुद्र की अभ्यार्चना की और फिर उन महादेव को परनाम करके वह अपने घर को लोड़ गया तदंतर किसी समय देवाश उनका वहद वज अपने आप तूट करके गिर पड़ा ये देख करके बनासुर हर्शित हो युद्ध के लिए अध्यत हो गया वे अपने हिद्ध में विचार करने लगा कि कौन सा युद्ध प्रेमी योधा किस देश से आएगा जो नना परकार के शेष्टर अस्त्रों का पारगामी विद्वान होगा और मेरी सस्त्रों भुजां को इन धन की तरह काट डालेगा और मैं भी अपने अत्यंत तिके शेष्टरों से उसके सेंकर और टुकड काट डालूंगा इसी समय शंकर की प्रेना से वेह काल आ गया एक दिन बाना सुर की कन्या उशा वे साख मास में माधव की पूजा करके मांगले की शिंगात से सच्जित दो करके रात के समय अपने गुप्त अन्तापरन में सो रही थी उसी समय वे इस्त्री भाव काम भाव को प्राप्थ होगी तब देवी पार्टी की शिक्ती से उशा को सप्ण में शिर्किष के पुत्र अनिरुध का मिलन प्राप्थ हुआ जागने पर मैं व्याकुल होगी और उसने अपनी सखी चित्र लेखा से सप्न में मिले हुए उस पुरुष को ला देने के लिए कहा तब चित्र लेखा ने कहा देवी तुमने सप्न में जिस पुरुष को दिखा है उसे भला मैं कैसे ला सकती हूँ जब तक कि मैं उसे जानती है नहीं उसके यो कहने पर देट्थे कन्या उशा प्रेम अंध होकर के मरने पर उतार होगी तब उस दिन उसकी उस सकी ने उसे बचाया मुनिश रिष्ट कुम भांट की पुत्रे चित्र लेखा बड़ी बुद्धी मती थी मैं बांतनिया उशा से पुना बुली चित्र लेखाने का सकी जिस पुरुष ने तुमारे मन का अभर्न किया है उसे बताव तो सही वै यदिति लोकी में कहीं भी होगा तो मैं उसे लाँगी और तुमारा कस्ट दोड़ करंगी सनत कुमार्दी कहते हैं महिशी यो कहकर के चित्र लेखाने वस्तर के परदे पर देवताओं दैत्यों दान्मों गंधर्मों सिद्धों नागों और यक्ष आदी के चित्र अंकित की फिर मैं मनश्यों के चित्र बनाने लगी उन्वे विरिश्णी वंश्यों का परकरन आरं लुद्ध का चित्र खींचा तब उसे देख करके उशा लज्जित होगी उसका मुख अनवत हो गया और हिद्धे हज्च से परिपूर्ण हो गया उशा ने कहा सखी रात में जो मेरे पास आया था और जिसने शीकर ही मेरे चित्रुपी रत्न को चुरा लिया है वे चोर करके शन मात्र में ही प्लंग पर बैटे हुए अन्रुद्ध को महल में से उठा लाई वे दिवी योगनी थी उशा आपने प्रितम को पाकर के परसन्न होगी इधर अन्तापर की द्वार की रक्षा करने वाले बैत धारी पैरेदारों ने चिश्टाउं से तथा अनुमान से इस बात को लक्ष कर लिया उन्होंने एक दिवी शीद धारी दर्शनी ए सासी और समर प्रिय नव्यूव को किन्या के साथ दो शीलता का अचरन करते हुए देख भी लिया उसे देख करके किन्या के अन्तापर की रक्षा करने वाले उस महाबली पुर्चों ने बली पुत्र बाना सुर्ख के पास जाकर के सारी बाते निवेदर करते हैं कहा दारपार बुले देव पता नहीं आपके अन्तापर में बल पुरुक परवेश करके कौन पुरुष छिपा हुआ है वे इंदर तो नहीं है चो वेश बदल करके आपके कन्या का अभुग कर रहा है माबाहू दानवराज उसे यहां देखिए देखिए और जैसा उचित समझिए वैसा कीजिए इसमें हम लोगों का कोई दोश नहीं सनत कमार दी कहते हैं मुनिश रिष्ट तवारपानों का वह वचन तथा कन्या के दूशित होने का कथन सुन करके माबली दानवराज बान आश्चेरे चकीत हो गया तो अंतर वह कुपित हो करके अंतरपुर में जा पोचा माँ उसने प्रथम वस्था में वर्तमान दिविय शिरी धारी अनरुद को दिखा उसे महानाश चरी हुआ फिर उसने उसका बाले देखने के लिए दस हजार सेंकों को भीज कर आग्यादी कीसे माँ डालो सेना ने अनरुद पर आकरुन किया तब अनरुद ने बात की बात में दस हजार सेंकों को काल के हवाले कर दिया फिर तो संख्य सेना पर सेना आने लगी और अनरुद उन्हें काल का ग्रास बनाने लगे तरंतर उन्होंने बानासुर का वद्ध करने के लिए एक शक्ती हाथ में ली जो कालागने के समान भेंकर थी फिर उसी से रथ की बैठक में बैठे हुए बानासुर पर परहार किया उसकी गहरी चोट खा करके वीरवर बान उसी शान खोड़ो सही तो वहीं अंतर ध्यान हो गया फिर महावीर बली पुत्र बानासुर ने जो महान बल संपंतता शी भक्ता छल पूरक नाग पास से अनरुद्ध को बान्ध लिया इस परकार उन्हें बान्ध करके और पिंजरे में कैद करके वे युद्धम से उप्राम हो गया तर्थ पचाथ बान कुपित हो करके महावली सूत पुत्र से बुडा बानासुर ने कहां सोत पुत्र गास फूच से डखे हुए अगाद कुएं में डखेल करके इस पापी को मार ड़ा अधिक क्या कहूं इसे सथा मार ही डालना चाहिए सनत कमार जी कहते हैं मुने उनकी ये बात सुनकर के उत्ता मंत्रियों में शिष्ट धरम बुद्धी निशाचर कुम्भांड ने बानासुर से कहा कुम्भांड बोला देव थोड़ा विचार तो कीजी मेरी समझ से तो यह करम करना उचित नहीं परतीत होता क्योंकि इसके मारे जैने पर अपना आत्मा ही आहत हो जाएगा प्राकर्म में तो यह विष्णु के समान दीख रहा है जान पड़ता है आपर कुपित होकर के चंद्र चूर ने अपने उत्तम तेज से इसे बढ़ा दिया है साहस में यह शेशी मुली के समान तक रहा है क्योंकि इस अवस्था को पहुँच जाने पर भी यह पुर्शार्थ पर हिड़ता हुआ है यह ऐसा बली है कि यह दपी नाग से बल पुरक डस रहे हैं तो था भी यह हम लोगों को त्रीना मरती समझ रहा है सनत कुमार जी कहते हैं व्याज जी दानक कुमभांड राज लीति के ग्याताओं में शीज़ था यह बांच से ऐसा कहकर के फिर अनिरुद से कहने लगा कुमभांड ने कहा नरद्धम आप तो वीरवार दरती राज की स्तुति कर और दीनवानी में दीनवानी से मैं हार गया यो बारंबार कह करके उन्हें हाथ जोड़ करके नमशकार कर ऐसा करने पर ही तो मुक्त हो सकता है अनिथा तुझे बंधन आदी का कष्ट भोगना पड़ेगा जिसकी बात सुन करके अनुद्ध उत्तर देते हुए बोलिये नुद्ध ने कहा दुराचारी निशाचर तुझे शत्री धर्म का ग्यान नहीं है अरे शुरवीर के लिए दीनता दिखाना और युद्ध से मूँ मोड़ करके भागना मरन से भी बढ़कर कस्ट दायक होता है मेरे विचार से तो विरिद्ध अचरन कांटे की तरह चुबने वला होता है वीरा मानी शत्री के लिए रन भूमी में सदा समुख लड़ते हुए मरना ही श्रीश कर है भूमी पर बढ़कर हाथ जोड़े हुए दीन की तरह मरना कदापी ने सनकमार जी कहते है मुने इस परकार अनिरुध ने बहुत सी वीर्था की बाते कहीं जिनने सुनकर के बाना सुख को महान विसमे हुआ और उसे क्रोध भी आया उसी समय समस्त वीरों के अनिरुध के और मंत्री कुम्भांड के सुनते सुनते बना सुर के आश्व नार्थ अकाश्वानी हुई अकाश्वानी ने कहा महावली बान तुम बली के पुत्र हो अधे थोड़ा विचार तो करो परंब धीमान शी भक्त तुमारे लिए क्रोध करना उचीत नहीं है शीव समस्त प्राणियों के इश्वार कर्मों के शाक्षी और प्रमेश्वार हैं ये सराचार चराचार जगत उनिके अधीन हैं वेही सता रजोगुन सत्तवगुन और अतमगुन का आच्रे लेकर के ब्रह्मा विश्णों और रुद्र रूप से लोकों के शिष्टी भरन पोशन और संहार करते हैं वे सर्व अंतर्यामी सर्वेशर सब के प्रेरक सर्व शिरिष्ट विकार रहित अविनाशी नित्य और माया धीश होने पर भी निर्गुन हैं बली के शिरिष्ट पुत्र उनकी इच्चा से निर्बल को भी बल्वान समझना चाहिए मामते मान में योँ विचार करके सवस्त हो जाओ नाना परकार की लिलाओं के रचने में निपुन भक्त वस्त बवान चेंकर गरव को मिटा देने वाले हैं वे इस समय तमारे गरव को चूर का देंगे सनत कमादी कहते हैं माम उने इतना कहकर के अकाशवानी बांदोगी तब उनके वचन को मान करके बाना सुनने अनिरुद्ध का वद्ध करने का विचार जोड़ दिया तरंतर विशैले नागों के पाश से बदे हुए अनिरुद्ध उशी शान दुर्गा का संब्रण करने लगी अनिरुद्ध ने कहा शन नागा तवस्ले आप यश्य परदान करने वाली हैं आपका रोश बड़ा अग्र होता है देवी मैं नाग पाश से बंदा हुआ हूँ और नागों की विश्य जवाला से संतब्त हो रहा हूँ अता शेकर पतारिये और मेरी रख्षा कीजिए अनिरुद्ध ने पिसे हुए काले कोईले के समान क्रिष्ण वरनवाली काली को इस परकार संतुष्ट किया तब जेश्ट क्रिष्ण चतरदशी की महारात्री में महाँ प्रगट हुई उन्होंने उन सर्परुपी भ्यानक बानों को भसम साथ करके अपने बलिष्ट मुकों के आगाज से उस नाग पंजर को भी दीर न कर दिया इस परकार दुगाने अनिरुद्ध को बंदन मुक्त करके उन्हें पुना अंतापुर में पहुचा दिया और स्यम वहीं अंतर ध्यान होगी इस परकार शीव की शक्ती रुपा देवी की किर्पा से अनिरुध कर्ष्ट से चूट गे उनकी सारी विथा मिटगी और वे सुखी होगी तरंतर पर दुम्मन नंदन अनिरुद्ध शीव शक्ती के परताप से विजई हो करके अपनी प्रिया बांत निया को पाकर के परम हर्शित हुई और अपनी प्रितमा उस उशा के साथ पूर्वत सुख पूर्वक विहार करने लगी इदर पोत्र अनिरुद्ध के अद्रिश हो जाने तथा नारजी के मुक से उनके बाना सुख के द्वारा नाग पाज से बांदे जाने का समाचार सुनकर के बारा अक्षोनी सेना के साथ पर्दुम्म नादी वीरों को साथ ले करके भगवान श्री किष्णे शोनी तपूर पर चिड़ाई कर दे उतर भगवान श्री रुद्र भी अपने भक्त के पक्ष में सज़ धज करके आडटे फी तो श्री किष्णे और श्री शीव का बड़ा भ्यान की उध्ध हुआ दोनों और से ज्वर छोडेगे अंत्मे श्री किष्णे स्याम श्री रुद्र के पासा करके उनका स्तमन करके कहा सर्व्यापी शंकर आप गुनों से निलिप्त होकर भी गुनों से ही गुनों को परकाशित करते हैं गिरिशाई भूमन आप सवपरकाश हैं जिनकी बुद्धी आपकी माया से मोहित होगी है वे इस्ति पुत्र ग्रे आदी विश्यों में आसकतो करके दुख सागर में डूपते उत्राते हैं जो अजितिंद्रिय प्रुष प्रारब्धवाश इस मनुश्य जनम को पाकर भी शोचनिय तथा आतम मंचिक है भरवन आप गरभारी हैं आपने ही तो इस गरविले बान को शाप दिया था आदे आपके ही आग्या से मैं बाना सुर्की बुझाओं का छैदन करने के लिए यहां आया हूं इसलिए महादेव आप इसी युद्ध से निवरित हो जाईए प्र महिश्व ने कहा तात आपने ठीक ही कहा है कि मैंने ही इस देटिराज को शाप दिया है और मेरी ही आग्या से आप बाना सुर्की बुझाओं काटने के लिए यहां अधारे हैं कि दुरमानात हरे क्या करूं मैं तो सदा भक्तों के अधीन रहता हूं ऐसी दिशा में वीर मेर देखते बान की बुझाएं कैसे काटी जा सकती हैं इसलिए मेरी आग्या से आप पहले जिरिम्बन अस्त्र द्वारा मुझे जिरम्भित कर देजिए तत्वचात अपना भिष्ट कारे संपल कीजिए और सुखी हो जाईए सानत कुमार जी कहते हैं मनीशवर शंकर जी के यो कहने पर शांकरपानी श्री हरी को महान विस्मे हुआ वे अपने युद्ध स्थान पर आकर के परम आनंदित हुए व्यास जी तरंतर नाना परकार के अस्त्रों के संचालन में निपन श्री हरी ने तरंती अपने धनुश पर जिरिम्बन अस्त्र का संधान करके उसे पिनाक्पानी शंकर पर छोड़ दिया इस प्रकार श्री किष्ण जिरिम्बन अस्त्र द्वरा जरंबित हुए शंकर को मौ में डाल करके खडग गदा और रिष्टी आदि से बान की सनका संहार करने लगे अध्याए 51 से 56 पौर्ण श्री किष्ट वरा बान की बुझाओं का काटा जाना सीर काटने के लिए उद्यत हुए श्री किष्ट को शीव का रुकना और उन्हें समझाना श्री किष्ट का परिवार समेत द्वारका को लोग जाना बान का तांडव निरित्य द्वारा शीव को पर सन्न करना शीव न्यायन वर्दानों के साथ महा कालत्तों की प्राप्ति सनत कमा जी कहते हैं महा प्रयाग प्यास जी लोक लीला का उसरन करने वाले श्रीकिष्ट और शंकर की उस परम अध्भुत कथा को श्रवन करो ताथ जब भगवान डोदर लीला वश्य पुत्रों तथा गनो सहीत सोगे तब देती राजबान श्रीकिष्ट के साथ युद्ध करने के लिए प्रस्थित वा उस समें कुम्भांड उनके अश्यों की बाग डोद संबाले वे था और वे नाना परकार के शेश्ट अध्रों से सजद्धित था फिर वे महाबली बली पुत्र भीशन युद्ध करने लगा इस परकार उन दोनों में चिर्काल तक बड़ा घोर संग्राम होता रहा क्योंकि विश्णों के अवतार श्रीकिष्ण शीव रूपी थे और उदर बल्वान बनासुर उत्तम शीव भग था मुनिश्वर तक अंतर वीरिवान शीर किष्ण जिने शीव की आग्या से बल प्राथ हो चुका था शीर काल तक बान के साथ यों युद्ध करके अच्चनत कुम्वित तो ते तब शत्रो वीरिकष्ण से हाथ करने वाले भगवान शीर किष्ण शंभू के आदेश से शीग्रही सुदर्शन चक्र द्वारा बान की बाउसे बुझाओं को काट डाला अंत में उसकी अच्चनत संदर चार भुजाएं ही अब शेश रह गी और शंकर की कृपा से शीग्रही उसकी व्यथा भी मिट गई जब बान की सम्रिथी लुप्त हो गई और वीर भाव को प्राप्ट होई शिर किष्ण का सिर काट लेने के लिए अग्यत हुए तब शंकर मो निद्रा को त्यार करके उठ खड़े वे और बोले रुद्र ने कहा देवकी नंदन आप तो सदा से मेरी अग्या का पारण करते आई हैं भगवन मैंने पेड़े आपको जिस काम के लिए अग्या दी थी वे तो आपने पूरा कर दिया अब बान का शिरच्छी दन मत कीज किये और सुदर्शन चक्र को लटा लिजिए मेरी आग्या से ये चक्र सदा मेरे भक्तों पर अमोग रहा है गोबिंद मैंने पेड़े ही आपको युद्ध में अनिवारे चक्र और जैपरदान की थी अब आप इस युद्ध से निवरित हो जाईए लच्मीश पूर काल में भी आपने मेरी आग्या के बिना दधीच, वीदिवार, रावन और तारकाक शादी के पुरो पर चक्र का प्रयोग ने किया था जनारदन आप तो युगीश्यर, शाक्षात परमात्मा और संपरन प्रानियों के हित में रत रहने वाले हैं आप स्यमी अपने मंग से विचार कीजिए, मैंने इसे वर्द दे रखा है कि तुझे मिरित्यों का भे नहीं होगा, मेरा ये वचन सदा सत्य होना चाहिए, मैं आप पर परम परसन हूँ, हरे, बहुत दिन पूर ये गर्ष से भर करके उनमत हो उठा और अपने आपको भूल गया था, तब अपनी बुजाएं खुजलाता हुआ, ये मेरे पास पोचा और बोला, मेरे साथ ही युद्ध कीजी, तब मैंने इसे शाफ देते हुए कहा, थोड़े ही समय में तेरी बुजाओं का छिदन करने वाला आएगा, तब तेरा सारा गर्व गल जाएगा, बांट को, ऐसे बांट की और देख करके, क जिससे अब आप युद्ध बंद कर देजिए और वरवधो को साथ ले, अपने घर को लोट जाएगे, यो कह करके महीश्वर ने उन दोनों में मित्तता करा दी, और उनकी आग्या ले करके, वे पुत्रों और गनों के साथ अपने निवास थान को चलेगी। या और विजे शिरी शिशोबित हो, वे बाना सुर के अंतापर में पधारे, वहां उन्होंने उशा सहीत अनिरुद्ध को आशवाशन दिया, और बांद वारा दियेगे अनेक परकार के रतन समयों को ग्रहन किया, उशा की सखी परम योगनी चित्र लेखा को पाकर, तो शि शिरी हरी हिद्धे से शंकर को परनाम करके और बली पुत्र बाना सुर की आग्या लेकर के परिवार समेत अपनी पुरी को लोट गे, द्वार का में पहुंच करके उन्होंने गरुड को विदा कर दिया, फिर हर्श पुरो कर मित्रों से मिले और सिच्छा अंसार आचरन करन लगे, इधर नंदीशर ने बना सुर को समझा करके ये कहा, भक्त शारदूल, तुम बारंबार शिव जी का समरन करो, वे भक्तों पर अनकंपा करने वाले हैं, अज़िए उन आदिकरू शंकर में मन समाहित करके नित्य उनका महोसब गरो, तब द्वेश रहित हुए महामनस कहने से धैरए धारन करके तुम आध ही शीव स्थान को गया, वहां पूंच करके उसने नाना परकार के स्तोतरो द्वरा श्यीव जी की स्तूति की और उन्हें परनाम किया, फिर वेहे पादों से ठूंकी लगाते हुए और हाथों को घुमाते हुए नाना परकार के आ लीड और पत्या लेड आदी परमुख स्थान को द्वारा शिशोबित निर्ट्यों में परधान तांडव निर्ट्य करने लगा उस समय में हजारों परकार से मुख द्वारा बाजा बजा रहा था और बीच बीच में बहों को मटका करके तितासिर को कंपा करके सस्त्रों परकार के भाव भी प्रकट करता जाता था इस परकार निर्ट्य में मस्त्वे महाभक्त बाना सुने महान निर्ट्य करके नत्मस्तक को करके तरी शूलधारी चंदर शेकर भगवान डुर्द्र को परसन कर लिया तब नाच गान के प्रेमी भक्त वस्चल बगवान हर हर सी तोकर के बान से बोड़े रुद्र ने कहा बली पुत्र प्यारे बान तिरे निर्ट्य से मैं संतोस्तो गया हूं अतर देतिंद्र तिरे मन में जो भी लाशा हो उसके अंडोप वार मांद ले सनत कुमार जे भी कहते हैं मुने शंबो की बाद संकर के देतिराज बान ने इस परकार वर मांगा मेरे घाव भर जाएं बाहु युद्ध की शंता बनी रहे मुझे अक्षे गन नायक का पद प्राप्त हो शोनिपुर में उशा पुत्र अर्थात मेरे दोत्र का राज्य हो देताओं से तथा विशेश करके विश्णों से मेरा वैर भाव मिट जाए मुझे में रजगुन और तमगुन से योक्त दूशित देत्य भाव का पुना उदे नहीं हो मुझे में सदा निर्विकार शंबु भक्ती बनी रहे और शिव भक्तों पर मेरा सने और समस्त प्राणियों पर द्या भाव रहे यो शंबु से वर्दान मांग करके बली पुत्र महासुर बान अंजली वांदे रुद्र की स्तुति करने लगा उसमें उनके नित्रों में प्रेम के आंसों चलकाए थे तरंतर जिसके सारे अंग प्रेम से पर फुली तो उठे थे वह बली नंदन बाना सुर महिशक को परनाम करके मोन हो गया अपने भक्त बान की प्रात्रा संकर के भगवान शंकर तुझे सब कुछ प्राप्त हो जाएगा यो कह करके वहीं अंतर ध्यान होगी तब शंबु की किरपा से महा का लत्व को प्राप्त हुआ रुद्र का अंचर बान परम अनंद में निमगन हो गया व्यास्ति इस परकार मैंने संपूरन भावनों में नित्य क्रिडा करने वाले समस्त गुरू जना को भी सद गुरू शोरपानी भवान शंकर का बान विश्यक चरित्र जो परमुत्तम है करन परिये मधूर वचनों द्वारा तुमसे वर्नन कर दिया अध्याय पच्पन चपन पॉर्ण